Hello everyone, welcome to my YouTube channel Srijan Navachar में मैं अर्चना शुक्ला क्लास फिफ्थ की इंग्लिश की बुक पेटल का chapter number eight Bobby the robot को लेकर आई हूँ। सबसे पहले हम इसको पढ़ेंगे, फिर इसके अनुवाद को देखेंगे और बुक में जितना भी एक्सरसाइज है उसको एक साथ एक वीडियो में हम देखेंगे। Bobby the robot, Bobby एक robot. Atul read an advertisement in the newspaper. Atul ने क्या किया, रेड किया, क्या रीड किया? एन एडवर्टाइजमेंट यानी एक विज्ञापन, और इन द न्यूज़पेपर एक न्यूज़पेपर में, यानी अतुल ने अखबार में एक विज्ञापन पढ़ा। You can make, तुम सकते हो बना, तुम बना सकते हो योर अपना ओन, तुम बना सकते हो अपना खुद का रोबोट। उसने न्यूज़पेपर में पढ़ा। अ रोबोट that hops, और कैसा रोबोट आप बना सकते हो? ऐसा रोबोट जो कूदता हो, हॉप्स यानी कूदना या फुदकना। As soon as the read this, जैसे ही उसने यह पढ़ा, ही, ही सेड एक्साइटेडली, यानी वो उत्साहपूर्वक बोला। क्या किया उसने? उत्साह से कहा या बोला। Said now I can make my own hopping robot. अब मैं अपना खुद का हॉपिंग यानी फुदकने वाला, अब मैं अपना खुद का फुदकने वाला यानी हॉपिंग रोबोट बना सकता हूँ। He rushed to the shop, वह कहाँ भागा? रश्ड यानी भागा, टू शॉप एक दुकान पर, एंड बॉट और क्या किया? खरीदा, अ रोबोट किट, और वह दुकान पर गया और एक रोबोट किट खरीदा। On reaching home, on reaching home यानी घर पहुंचने पर उसने ही assembled all the parts of the robot, और घर पहुंचने पर उसने रोबोट के सभी हिस्से को इकट्ठा किया, यानी all the parts of the robot, and named it Bobby, और उसने उसका नाम क्या रख दिया? उसका नाम बॉबी रख दिया। बट लेकिन अतुल could not, Atul ने मेक नहीं बना पाया बॉबी हॉप, लेकिन अतुल ने कूदने वाला रोबोट नहीं बना पाया। He read the instruction carefully, और उसने क्या किया? बहुत उसके निर्देशों को, इंस्ट्रक्शन यानी उसके निर्देशों को केयरफुली यानी बहुत सावधानी से पढ़ा। And try to reassemble it, और फिर इकट्ठा करने की कोशिश की, यानी जब उसके उसने केयरफुली उसको पढ़ा और फिर उसको ट्राई किया उसने और फिर रीअसेंबल किया, पुनः इकट्ठा किया, बट फेल्ड, लेकिन वह असफल रहा। Atul called his mother, Atul ने अपनी माँ से क्या किया? हेल्प मांगी यानी मदद मांगी, यानी उसको बुलाया। Mother also tried very hard, और उसकी मम्मी ने क्या किया? माँ ने भी बहुत कोशिश की, बट लेकिन she too She too could not make Bobby hop, यानी उसकी माँ ने बहुत कोशिश की लेकिन वह भी बॉबी को नहीं बना सकी। कैसी बॉबी को नहीं बना सकी? हॉप यानी कूदने वाले रोबोट को नहीं बना सकी। अतुल्स फादर यानी अतुल के जो पिता को to find out that they were doing, यानी अतुल के पिता को पता चला कि वो क्या कर रहे थे, यानी दे वर डूइंग वो क्या कर रहे थे। One after the other everyone in the house tried, यानी एक के बाद एक एवरी वन यानी सभी लोगों ने जितने भी उसके घर में हैं उन्होंने कोशिश की, कोशिश की। No one could make Bobby hop, लेकिन कोई भी कूदने वाला रोबोट नहीं बना पाया, यानी फुदकने वाला रोबोट नहीं बना सका। एट लास्ट अतुल सिस्टर, और अंत में आखिर में अतुल की बहन माला सॉ, यानी माला ने देखा, क्या देखा? द फोन नंबर, उसने एक phone number of the shop on the packet. फिर अंत में यानी एट लास्ट अतुल सिस्टर, यानी अंत में उसकी बहन अतुल की जो सिस्टर है माला ने देखा, शॉ यानी देखा फ़ोन नंबर और शॉप का किस पे, उस पैकेट पर उसने उसका फ़ोन नंबर देखा। She called up, और उसने उसको फ़ोन किया। द शॉपकीपर, और उसने शॉपकीपर यानी दुकानदार को फ़ोन किया। She asked, और उसने क्या बोला? उसने why is a Bobby not hopping, Bobby यानी बॉबी जो उसका रोबोट है वो क्यों नहीं कूद रहा है? द शॉपकीपर रिप्लाइड, और दुकानदार ने उत्तर दिया, you must tap it on his head after assembling all the part, यानी असेंबलिंग यानी इकट्ठा कर लीजिए, जब सारे पार्ट को जोड़ लीजिए फिर आपको टैप करना है उसके सिर पर, आप उसको टैप करिए। यानी उसने कहा कि आपको सभी हिस्से को इकट्ठा करने के बाद उसके सर पे टैप करना है। Now Atul tapped on the Bobby head, अब अतुल ने यानी बॉबी के हेड यानी सिर पर टैप किया यानी मारा। वंडर ऑफ वंडर्स, आश्चर्य की बात है। बॉबी हॉप्ड, बॉबी क्या करने लगा? वो कूदने लगा। Bobby the robot hopped all around in the room. Bobby robot all around यानी पूरे रूम यानी कमरे में कूदने और फुदकने लगा। Atul called his friend, Atul ने अपने दोस्त को बुलाया टू प्ले विद इट, उसके साथ खेलने के लिए। Prashant one of his friend asked, Prashant उसका एक दोस्त है और उसने पूछा, what are the other function, what क्या ये और भी कार फंक्शन यानी कार्य कर सकता है?
ऑफ your robot यानी तुम्हारा ये जो रोबोट है वो और कार्य भी कर सकता है। इट परफॉर्मेंस वेरियस, यह विभिन्न कार्य कर सकता है। इट वॉक्स, यह चलता है। स्पीक्स, बोलता है। And moves it its arms too, और अपने हाथ को यानी बाह को हिलाता है। अतुल रिप्लाइड, अतुल ने उत्तर दिया। ऑल हिज फ्रेंड्स प्लेड, उनके सभी दोस्तों ने खेला। विद बॉबी, बॉबी के साथ। एंड एंजॉयड, और आनंद लिया। वर्ड मीनिंग देखिए, हॉप्स यानी फुदकना, एक्साइटेडली यानी उत्तेजित होकर, रश्ड यानी तेजी से चला, असेंबल्ड यानी हिस्से को जोड़ा, इंस्ट्रक्शंस यानी निर्देश, फंक्शन यानी कार्य। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। What was the advertisement about, विज्ञापन किसके बारे में था? The advertisement was about the hopping robot, विज्ञापन एक रोबोट के बारे में था। What did Atul do with the robot kit, Atul ने रोबोट किट के साथ क्या किया? He assembled all the parts of the robot, उसने रोबोट के सभी भागों को इकट्ठा किया। What was the name of the robot, robot का नाम क्या था? तो इसका नाम बॉबी था, रोबोट का नाम बॉबी था। How did Mala help her brother, Mala ने अपने भाई की मदद कैसे की? Mala helped her brother by calling the shopkeeper on the phone number given on the packet and asking him how the, uh, robot will hop. Mala ने पैकेट पर दिए गए फ़ोन नंबर पर दुकानदार को फ़ोन करके पूछा कि रोबोट कैसे कूदेगा या फुदकेगा। Where did Atul tap to make Bobby hop? Bobby को हॉप करने के लिए अतुल ने कहाँ टैप किया? Atul tapped on the Bobby's head to make Bobby hop. Atul ने बॉबी के सिर पर टैप किया था, वो कूदने लगा था। What were the other function of Bobby the robot? Bobby robot ने अन्य कार्य क्या थे? बॉबी रोबोट के अन्य कार्य क्या थे? It walks, speaks and moves its arms. यह चलता था, बोलता था और अपनी बाह को हिलाता था। Word power, fill in the blanks यानी आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है विद द करेक्ट वर्ड, सही शब्दों के साथ, गिवन इन द एक्समस ट्री यानी जो इस एक्समस ट्री यानी पेड़ पर जो ये सारे शब्द लिखे गए हैं, अब इसमें क्या फिट बैठता है उसको आपको यहाँ पर लिखना है। वर्ड पावर में फिल इन द ब्लैंक्स अभी मैंने आपको बुक में दिखाया, उसको यहाँ पे देखिए मैंने फिल किया है कॉपी में।
I rushed to school as I was going late. तो यहाँ पर क्या भरा गया, उस एक्सप्रेस ट्री में दिया गया है रश्ड यानी क्या होता है, तेज़ी से भागा, कि मैं आज स्कूल में लेट हो गया था इसलिए वो तेज़ी से भागा, तो यहाँ ये भरा जाएगा। At nine o'clock all the student in the ground. तो स्टूडेंट ग्राउंड में क्या होते हैं, है ना, असेंबल्ड होते हैं, नहीं इकट्ठा होते हैं, तो यहाँ पे असेंबल्ड भरा जाएगा। Ruby dash to dance but fell upon the floor. तो यानी वो क्या करती है, ट्राइड यानी कोशिश कर, उसने कोशिश किया और वो कहाँ, वो नीचे गिर पड़ी। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, ट्राइड। इसमें क्या भरेंगे कि the rabbit hopped down the road, यानी यहाँ पे वो क्या करता है, हॉप्ड यानी कूदता है। Teachers called Ankur on the stage to give in him the award. Teacher क्या करती है, जब किसी को अवार्ड देना होता है तो उस बच्चे का नाम लेकर बुलाया जाता है, तो यहाँ पे कॉल्ड होगा। फिर क्या है, नीचे क्या दिया गया इसको देखिए कि मिनी, अ, यहाँ पे डैश है on her doll's head to make it move. तो यहाँ क्या होगा, टैप्ड, यानी वो अपने उसके जो डॉल है उसके सर पे मारती है, तो यहाँ पे भरा जाएगा टैप्ड। आगे देखिए कि लैंग्वेज प्रैक्टिस में क्या दिया गया है कि fill in the blanks with suitable common और proper noun of your choice, यानी आपको इसको फिल करना है, किससे करना है, कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन से करना है। लेकिन रिमेंबर, ध्यान देने की बात है कि जो प्रॉपर नाउन होगा वो कैपिटल लेटर में ही लिखा जाएगा। तो चलिए इसको कॉपी में मैंने कैसे किया देख, यहाँ देखिए कि मैंने इसमें पूछा गया है कि dash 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 are great friend, यहाँ अपने दोस्तों को भी नाम आप डाल सकते हो यहाँ पर। तो Atul, Mala and Prashant are great friend. The dog is my favourite animal. The rose has sweet smell. The lemon has sour, uh, taste, यानी उसका जो, uh, स्वाद होता है वो खट्टा होता है नींबू का। The fourth day of the week is Thursday. We have holiday during the month of April, आप जून भी कर सकते हो। The ostrich is a big bird. I Delhi last year. The cow is a pet animal. Mother bought me a new car. Ravi is my best friend. I sit on a chair and watch television.
देखिए, now classify the nouns you have used above, यानी ऊपर जो आपने फिल इन द ब्लैंक्स में जो यूज़ किया है उन नाउन्स को यहाँ पर प्रॉपर नाउन को प्रॉपर नाउन यानी ग्रीन वाले में और कॉमन नाउन को कॉमन नाउन यानी रेड वाले में लिखना है। फिर एक्टिविटी यानी गतिविधि देखिए कि क्या दी गई है। आस्क द चिल्ड्रन, बच्चों को आपको बोलना है टू मेक, बनाओ कलरफुल रोबोट, एक कलरफुल रोबोट बनाने के लिए कहना है ऑन अ कार्डबोर्ड शीट, यानी कार्डबोर्ड शीट पर बनाना है या और अ चार्ट पेपर या चार्ट पेपर पर, एंड लेबल इट्स पार्ट्स, उसके पार्ट्स को बनाकर और उसके नाम को लिखना है। नेक्स्ट चैप्टर के साथ फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।